Hello friend, welcome to YouTube channel fabrication Guru. तो आप जो ये DRAWING को देख रहे हो तो ये हो गया एक शेड का DRAWING और ये शेड का यहाँ पे देखो दिया है, ये शेड का लेंथ कितना है, तो ये शेड का लेंथ है छः मीटर पाँच सौ बारह एम एम। और ये अब देखा दिया है प्लान सिक्स सिक्स, मतलब यहाँ पे एक कॉलम, यहाँ पे एक कॉलम और इसका इस साइड से एक व्यू काट के दिया, तो वो हो गया प्लान सिक्स। और इसके इसमें देखो बहुत सारे व्यू काटा है और बहुत कुछ लग रहा है, ये एक कॉलम, ये एक कॉलम और ये हो गया ट्रक। और इसमें आज डिस्कस होगा, यहाँ पे देखो दिया है प्लान ट्वेल्व, तो इधर से खड़ा होके आप इधर को व्यू दिखा रहा है, तो वो जो व्यू आएगा ये हो गया प्लान ट्वेल्व। तो आज ये व्यू के बारे में डिस्कस होगा। तो देखो यहाँ पे दिया है प्लान ट्वेल्व, तो प्लान ट्वेल्व में क्या क्या लग रहा है, तो अब यहाँ पे खड़ा होके इधर से दिख रहे हो, तो जो व्यू आएगा वो हो गया प्लान ट्वेल्व। और इसमें देखो क्या क्या लग रहा है, तो सबसे पहले देखो ये जो बीम है और ये एक ठो बीम है और ये दोनों जो बीम जॉइंट हो रहा है उसका बीच में ये बड़ा वाला एक प्लेट लग रहा है, ठीक है। इसका नंबर यहाँ पे नहीं दिया है, जहाँ पे सेक्शन ट्वेल्व व्यू आएगा वहाँ पे दे देगा। और क्या लग रहा है, एक देखो गैसेट प्लेट लग रहा है ये वाला, और इधर से ये, ये इसका नंबर है देखो नाइन्टी फोर और सॉरी नाइन्टी फाइव, और इसका साइज भी सब कुछ लिखा है। और इसके साथ क्या लग रहा है, इधर से देखो नाइन्टी फोर और नाइन्टी फोर, तो ये दोनों प्लेट लग रहा है फ्लांज टाइप का, इधर से एक और इधर से एक। और इसका सारे डायमेंशन यहाँ पे दिया है और ये प्लेट का थिकनेस भी दे दिया है, यहाँ पे देखो टेन एम एम थिकनेस है। और इसका चलो आ रहा है इस बार सेक्शन ट्वेल्व जो व्यू है वो कैसा दिखाई दे रहा है। तो आ गया सेक्शन ट्वेल्व, तो ये हो गया सेक्शन ट्वेल्व का व्यू। और इसमें क्या क्या लग रहा है देखो, तो ये हो गया एक मेन बीम जो ट्रस्ट का बीम है वो बीम, और उसके साथ क्या क्या लग रहा है। और उसके साथ देखो ये जो सबसे बड़ा वाला प्लेट था जिसका नंबर यहाँ पे दिया है एक सौ चार, और ये प्लेट का साइज यहाँ पे दे दिया। और क्या लग रहा है, और लग रहा है ये, ये एक प्लेट, ये प्लेट को डॉट का लाइन क्यों दे दिया, क्योंकि जहाँ पे काट रहा है वो प्ले वहाँ पे ये बड़ा वाला प्लेट आ गया और ये प्लेट ढक गया, इसलिए ये डॉट का लाइन दे दिया। और ये प्लेट का नंबर था नाइन्टी फाइव। और क्या लग रहा है, और इसके साथ एक बोला फ्लांज टाइप का प्लेट लग रहा है, तो फ्लांज टाइप का प्लेट हो गया ये, और इसका नंबर है नाइन्टी फोर, ये लग रहा है। और क्या लग रहा है, और देखो इसका एकदम नीचे, ठीक है, और एक तो प्लेट लग रहा है जिसका थिकनेस हो गया आठ एम एम, और इसका नंबर यहाँ पे नहीं दिया है मेंशन, तो ये एक तो प्लेट लग रहा है, इसका नंबर है, सॉरी इसका नंबर नहीं दिया, इसका थिकनेस दे दिया आठ एम एम, तो दिखना होगा इसका नंबर कितना है। और सारे डायमेंशन दे दिया, देखो यहाँ पे ये जो बड़ा वाला प्लेट इसका डायमेंशन दे दिया, और ये इधर से कितना डायमेंशन में रहेगा, सेंटर से दोनों तरफ का डायमेंशन दे दिया, वेल्डिंग का सिंबल दे दिया, छः एम एम का पूरा वेल्डिंग होगा, इसका भी वेल्डिंग का सिंबल दे दिया, छः बाई छः का वेल्डिंग होगा। तो आज का वीडियो इतना तक, और ये वीडियो आपको पसंद हुआ तो आप ज़रूर लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.